हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ECS Hungary T10 2024 की जो सीरीज चल रही है इसके तीसरे मैच के बारे में। ठीक है, वीडियो पूरा देखना बिना स्किप करे ताकि आपको इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाए। पहली टीम है बुडापेस्ट जलामी वर्सेस दूसरी टीम है Danubian Kangaroos के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है साढ़े चार बजे स्टार्ट होएगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट 15 जुलाई 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो जीबी ओवल जॉर्डली गेट हंगरी में मैच खेले जा रहा है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता है, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 150 से लेकर 160 का बन सकता है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो वेन्यू रिकॉर्ड के हिसाब से एक मैच इस वेन्यू पर हो चुका है, जो पहला वाला था वह मैच जीती थी बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने, ठीक है, चेजिंग करने वाली टीम ने मैच जीता था। पहले बात करते हैं बुडापेस्ट जलामी की, जिसका इस टूर्नामेंट में एक मैच हो चुका है और वह मैच ये हार कर आ रही है। टीम तो मजबूत है लेकिन मैच हार कर आ रही है और लास्ट मैच जो खेला उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग 11 सेट कर रखा। तो पहला प्लेयर है जेसन कुकखील, जिसने पहले मैच में जीरो पर आउट हो गया, लेकिन प्लेयर बहुत शानदार है, पहले मैच में बॉलिंग भी नहीं करे और जीरो पर आउट और हो गया, इसलिए सेलेक्ट तो करना है अपने को, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन से ही नहीं देनी है इसको, ठीक है। सिलेक्शन की बात करें अस्सी परसेंट है, बिल्कुल आपको पिक करना है और फर्स्ट बैटिंग में आप इसको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। सिलेक्शन अस्सी परसेंट है। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें सत्तर मैच में सत्रह सौ निन्यानवे रन है, बत्तीस की एवरेज से तिरानवे ओवर की गेंदबाजी, उनसाठ विकेट उनसाठ विकेट है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है जहीर साफी, पहले मैच में इसने ग्यारह रन की पारी खेली, ओवरऑल रिकॉर्ड शानदार है, उनसठ मैच में आठ सौ चौरानवे रन है, बाईस की एवरेज से, बिल्कुल आपको पिक करना है क्योंकि एक्सपीरियंस प्लेयर है। सिलेक्शन की बात करें मात्र बारह परसेंट है, लेकिन टीम में आपको बिल्कुल पिक करना है। इसके बाद है काबिर दिलदार, जिसने पहले मैच में इक्कीस रन की पारी खेली, यह भी एक अच्छा प्लेयर है और ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो पैंसठ मैच में छः सौ उनतीस रन है, अट्ठारह की एवरेज से, बाईस ओवर की गेंदबाजी, बारह विकेट लिए, बॉलिंग बहुत कम करवाता है लेकिन बैटिंग बहुत शानदार कर सकता है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन की बात करें चौरानवे परसेंट है, बिल्कुल आपको टीम में लेके जाना है। इसके बाद है उस्मान महमूद, जिसने पहले मैच में शानदार बावन रन की तो पारी खेली, साथ ही एक ओवर की मिडल ओवर्स में गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। दो ओवर की गेंदबाजी डालता लेकिन सामने वाली टीम ने नौ ओवर में ही टारगेट चेस कर लिया, दसवां ओवर डालना था इसको लेकिन उससे पहले ही मैच खत्म हो गया, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मिडल ओवर्स में एक ओवर डालेगा और डेथ में एक ओवर डालेगा, बिल्कुल आपको पिक करना है। साथ ही नंबर पाँच पर चार पर आपको बैटिंग करके दे रहा है, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है। उसके बाद है आहरम सुल्तान, जिसने पहले मैच में चौंतीस रन की पारी खेली, साथ ही दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए विकेटलेस गया। इंपॉर्टेंट है क्योंकि बढ़िया शॉट खेले थे, अच्छी स्ट्राइक रेट से बैटिंग करी थी, इसलिए अपन इसको पिक करेंगे। और सिलेक्शन की बात करें आरम सुल्तान का, तो सिलेक्शन देखने को मिलेगा अपने को मात्र सात परसेंट, लेकिन प्लेयर ने परफॉर्मेंस शानदार दी थी, इस वजह से बिल्कुल आपको पिक करना है। स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी भी करवाई थी। उसके बाद है कुकिल इजराइल उल्ला, जिसने पहले मैच में छः रन की पारी खेली और दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो ओवर की मिडल ओवर्स में आपको गेंदबाजी दे रहा है, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 26 मैच में उन्यासी रन है, चौदह ओवर की गेंदबाजी, नौ विकेट, बिल्कुल आपको पिक करना है। और सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन देखने को मिलेगा इसका कुखिल का अपने को लगभग बानवे परसेंट विकेट कीपिंग सेक्शन से एक मस्ट पिक प्लेयर है। विकेट कीपिंग नहीं कर रहा है या बॉलिंग और बैटिंग दोनों कर रहा है, विकेट कीपिंग कर रहा है काबिर दिलदार, ठीक है, या फिर जेसन खान भी विकेट कीपिंग कर रहा हो, कुछ फिक्स नहीं है। मेरे हिसाब से काबिर दिलदार ही कर रहा है, अभी पता पड़ जाएगा अपने को, क्योंकि जिसने भी कैच करा होगा, चलो बाद में देखते हैं कौन कर रहा है विकेट कीपिंग। कुकिल ने मिडल ओवर्स में गेंदबाजी दी थी, इस वजह से इंपॉर्टेंट है, ओवरऑल रिकॉर्ड बता ही दिया। उसके बाद है स्टैनिक जाई अकमल, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी और ओवरऑल रिकॉर्ड देखे डोमेस्टिक का है, 20 मैच में एक सौ उनचालीस रन है, 6 ओवर की गेंदबाजी, 2 विकेट। उसके बाद है उमर जामिल, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी और सिलेक्शन देखोगे आप इसका तो सिलेक्शन देखने को मिलेगा 87%। ये ये आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट दे रहा है, ठीक है, उमर जामिल। लेकिन बैटिंग ऑर्डर लेट है, इस वजह से इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे। 10 मैच में तिरपन रन बनाए टी टेन के। उसके बाद है उल्ला साकिर, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी, ओवरऑल रिकॉर्ड 5 मैच में उनपचास रन है। उसके बाद है अकरीमुल्ला मलिक जाड़ा, जिसने पहले मैच में 2 ओवरों की गेंदबाजी कराई, विकेटलेस गया। इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करवाने आया था। सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन मात्र 6% है, लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2 ओवर की गेंदबाजी करवा रहा है, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 31 मैच में 27 रन, 30 ओवर की गेंदबाजी, 10 विकेट, डेथ ओवर्स में करवाना आया था, इसलिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है सादत सैद, जिसने 2 मैच में 0 रन, पहले मैच में 2 ओवरों की गेंदबाजी कराई, विकेटलेस गया। स्टार्टिंग ओवर्स में 2 ओवर की गेंदबाजी करवाई थी, इस वजह से इंपॉर्टेंट है, इसको भी अपन बिल्कुल सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। ये टीम मजबूत है इसलिए अपन ने इसके ज़्यादा प्लेयर लिए, ठीक है। और जो जो इंपॉर्टेंट अपन ने सभी को सेलेक्ट कर लिया। सादत सैद का ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 10 मैच में 14 ओवर 3 विकेट, ठीक है। बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो। बात करते हैं दूसरी टीम डीनूबैन कंगारूस की, ठीक है, जिसका पहला मैच है और ज़्यादातर प्लेयरों के स्टेट्स टी टेन के नहीं है, ठीक है, डोमेस्टिक के रिकॉर्ड है, तो वीडियो को आप पूरा देखना क्योंकि सभी प्लेयरों के स्टेट्स अभी हमको मिले नहीं है, ठीक है। लेकिन जितनों के भी मिले हैं तो उतनों के हम आपको बता देते हैं। पहला प्लेयर है निशांता लियंगे, जिसने 18 टी टेन के मैच में 36 की एवरेज से 73 रन बनाए, 21 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 12 विकेट लिए। एक लौता ऐसा प्लेयर है जिसके पास ठीक ठाक एक्सपीरियंस है टी टेन का, ठीक है, इस वजह से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और सिलेक्शन की बात करें 88% है, बिल्कुल आप पिक कर सकते हो। उसके बाद है गब्बर तारोक, जिसने टी टेन के 3 मैच में मात्र 9 रन बनाए, लेकिन आप इसका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखोगे तो 14 मैच में 409 रन है, 29 की एवरेज से 32 ओवर की गेंदबाजी, 9 विकेट, यानी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और सिलेक्शन भी देखें तो 43% क्योंकि रिकॉर्ड अच्छा है, इस वजह से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद है जोल्टन मॉरिसी, जिसने पहले एक टी टेन का मैच खेला जिसमें 2 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए विकेटलेस गया, मेन बॉलर है और ट्राई कर सकते हो फर्स्ट गेंदबाजी में। ओवरऑल रिकॉर्ड टी ट्वेंटी का भी है जिसमें 6 मैच में 12 रन है, 20 ओवर की गेंदबाजी, 7 विकेट, ट्राई कर सकते हो फर्स्ट गेंदबाजी में। उसके बाद है एडम गुल, जिसने 3 टी टेन के मैच में 0 रन बनाया, 2 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 1 विकेट लिया। उसके बाद है क्रिश्चियन हजूडो हजूडो जिसने पाँच टी ट्वेंटी के मैच में दस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए। इसके बाद है स्टीव सुजाबो, जो विकेट कीपिंग सेक्शन में देखने को मिलेगा, ठीक है, विकेट कीपिंग सेक्शन में अपने को देखने को मिलेगा। सिलेक्शन मात्र दो परसेंट है, लेकिन परफॉर्मेंस देखें तो 16 मैच में 17 रन बनाए, इकतीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए नौ विकेट लिए, तो बॉलिंग करवा सकता है, ठीक है। उसके बाद है पॉल अंसवर्थ, जिसने पहले छः टी ट्वेंटी के मैच में चौपन रन बनाए, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। इसके बाद है मैटी एंसवर्थ, जिसने छः टी ट्वेंटी के मैच में तेईस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए ग्यारह विकेट लिए, यानी आपको दो ओवरों की कंफर्म गेंदबाजी देगा। इस वजह से आप इसको बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। और सिलेक्शन की बात करें तो मात्र एक परसेंट है, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित होगा, ठीक है। उसके बाद है टॉम वायमैन, जिसने चार मैच में नौ रन बनाए। उसके बाद है रॉबी अंसवर्थ, जिसने छः मैच में बीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए, ठीक है। इनों के स्टेट्स मिले और बाकी के जिनके स्टेट्स है इनों का भी नाम नहीं मिल रहा है हमको, लेकिन हम अभी भी ढूंढ रहे हैं, जैसे इनों का लाइनअप वाइनअप आउट होएगा तो उनमें इनों के जिसके भी स्टेट्स हमको मिलेंगे उनके स्टेट्स हम आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा देंगे, जिनके भी अभी हमने नहीं लिख रखे हैं, ठीक है। लेकिन वैसे भी यह टीम कमजोर है, जो जो इंपॉर्टेंट है अपन ने ले लिए, ऊपर के जो प्लेयर है उनमें से भी अपन सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि तीन चार प्लेयर ही इनों की टीम से लेने हैं। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी का अगर बैटिंग होती है तो जेसन खान को इस मैच में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि अच्छा खासा एक्सपीरियंस प्लेयर है। फिलहाल के लिए अपन यहाँ से उस्मान महमूद को बनाएंगे और वाइस कैप्टन यहाँ से बनाएंगे अपन जेसन खान को, ठीक है। फिलहाल के लिए यह डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पाँच मैच होते हैं तो हम पाँचों के वीडियो बनाते हैं, ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आवे। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी आपको टेलीग्राम पर, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो, ठीक है। और जिन प्लेयरों के हमने स्टेट्स नहीं बताया उनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, क्योंकि सुबह से सीरीज में लगे हुए थे, क्योंकि नया टूर्नामेंट था, इस वजह से टाइम नहीं मिल पाया, लेकिन अभी हम आपको उन्होंने सभी के स्टेट दे देंगे जिनके अवेलेबल नहीं है। तो धन्यवाद।